Welcome to Shreeji food. मैं हूं मनीषा ठक्कर। आज हम बाहर जैसी रगड़ा पेटीज और उसकी स्पेशल चटनी किस तरह से बनानी है वो देखेंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले रगड़ा बनाने के लिए जो वाइट सूखे मटर आते हैं वो लेने हैं। मटर को पानी से अच्छी तरह से धो लेना है और फिर इसे गर्म पानी में सात से आठ घंटा या फिर पूरी रात भिगा कर रखना है। रगड़ा बनाने के लिए जनरली सफ़ेद मटर का ही इस्तेमाल होता है, लेकिन अगर आपके पास सफ़ेद मटर नहीं है तो जो हरे सूखे मटर आते हैं वो भी ले सकते हैं। अब जो मटर हमने भिगा कर रखे हैं उसका पानी हटा देंगे और भिगाए हुए मटर को हम एक कुकर में ले लेंगे। तो यहाँ पर बड़ी साइज का कुकर इस्तेमाल करें। फिर ढाई से तीन कटोरी जितना इसमें पानी डालें और इसी समय इसमें नमक, कलर के लिए थोड़ी हल्दी, एक चम्मच तेल डालें। तेल डालने से मटर जब बॉईल होंगे तब उसका पानी कुकर से बाहर नहीं आएगा। अब कुकर का ढक्कन बंद करने से पहले इसमें एक चौथाई चम्मच जितना सोडा डालें। अब कुकर का ढक्कन बंद कर दे और इसकी चार विसल कर ले। अब इसके साथ सर्व होने वाली मीठी चटनी बनाने के लिए 50 ग्राम जितनी इमली लेनी है और इसे पानी में भिगाकर एक से दो घंटा रहने देना है। इमली जब भीगकर सॉफ्ट हो जाए तब इसे मसल ले और फिर इसे छानकर इस तरह से उसका पल्प बना दे। अब जो भी बर्तन में इमली की चटनी बनानी हो उसी बर्तन में हम ये इमली का पल्प ले लेंगे। फिर 50 ग्राम इमली के सामने हमने 200 ग्राम गुड़ ऐड किया है। अगर आप थोड़ा गुड़ और थोड़ी चीनी ऐड करना चाहते हैं तो दोनों की क्वांटिटी 100-100 ग्राम रख सकते हैं। फिर इसमें 200 ml जितना पानी डालें। इसी टाइम पर हम इसमें मसाले भी कर देंगे। तो सबसे पहले आधा चम्मच नमक डालें। इसी के साथ एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच काला नमक, एक चौथाई चम्मच Garam masala, एक चौथाई चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे और आखिर में एक चौथाई चम्मच सूंठ पाउडर डालें। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर ले और चटनी को मीडियम आंच पर गर्म होने के लिए रहने दे। चटनी जब उबलना शुरू हो जाए तब इसमें कॉर्नफ्लावर की स्लरी डालेंगे। कॉर्नफ्लावर को पानी के साथ मिक्स करके इस तरह से स्लरी बना देनी है। अभी दो चम्मच कॉर्नफ्लावर की स्लरी ऐड की है। कॉर्नफ्लावर की स्लरी अब जरूरत अनुसार ऐड करें। इसे चलाते रहना है और चटनी को हमें अराउंड सात से आठ मिनट तक उबाल लेना है। तो टोटल मैंने ये चटनी को 10 मिनट के लिए उबाल लिया है और अब हम गैस बंद कर देंगे। जब आप गैस बंद करो तब चटनी की कंसिस्टेंसी इस तरह की होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर हमने कॉर्नफ्लावर का भी इस्तेमाल किया है। तो ये चटनी जब थोड़ी ठंडी होगी तब है उससे भी थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी। तो इसे नीचे उतारकर ठंडा होने के लिए रहने दे।
फिर इसके साथ सर्व करने वाली हम हरी चटनी बनाएँगे। तो इसके लिए डेढ़ सौ ग्राम धनिया लेना है और धनिया को इसके डंडल के साथ ही इस्तेमाल करना है। फिर थोड़े पुदीने के पत्ते लेंगे। इसी के साथ दो से तीन हरी मिर्च, एक से दो चम्मच जितने बेसन का गांठिया या फिर बेसन की सेव लेनी है, एक छोटा चम्मच चीनी, थोड़ा सादा नमक, थोड़ा काला नमक और एक चौथाई चम्मच हम कच्चा जीरा लेंगे। फिर एक नींबू का रस लिया है। अब इन सारी चीज़ों को मिक्सर जार में ले लेंगे और इसमें ज़रूरत अनुसार पानी डालकर इसमें से चटनी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से मीडियम थिक चटनी बनाकर तैयार करनी है। लाल चटनी बनाने के लिए यहाँ पर जो सूखी लाल मिर्च आती है, उसे पानी में भिगा कर रखा है। यहाँ पर इस तरह की जो मीडियम तीखी लाल मिर्च होती है, वो मैंने ली है। आपके पास जो भी सूखी लाल मिर्च है, वो आप ले सकते हैं। और यहाँ पर हम थोड़ी क्वांटिटी में चटनी बना रहे हैं, इसलिए ये मिर्ची अच्छी तरह से पीस जाए, इसके लिए मैंने इसमें थोड़े मूंगफली के दाने भी ऐड किए हैं। आप चाहे तो इसमें थोड़ा लहसुन भी ऐड कर सकते हैं। तो जो मिर्ची हमने भिगा कर रखी है, वो अच्छी तरह से जब सॉफ्ट हो जाए, तब इसका पानी हम हटा देंगे। और एक मिक्सर जार में ये भिगाई हुई मिर्ची और जो मूंगफली के दाने हैं, वो ले लेंगे। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में ये चटनी बनाते हैं तो मूंगफली के दाने स्किप कर सकते हैं। फिर इसमें स्वाद अनुसार नमक और ज़रूरत अनुसार पानी डालकर इसकी गाढ़ी चटनी बनाकर तैयार करेंगे। तो इस तरह से मैंने चटनी को थोड़ा गाढ़ा रखा है और इसे पीसने के लिए मैंने तीन से चार चम्मच जितना पानी यूज़ किया है। चार विसल के बाद अब कुकर भी ठंडा हो गया है। तो जो मटर हमने बॉईल करने के लिए रखे थे, वो भी अच्छी तरह से बॉईल हो गए हैं। अब रगड़ा बनाने के लिए हैवी बॉटम की कढ़ाई या इस तरह का कुकर ले ले और इसमें एक छोटा चम्मच तेल डाले। तेल जब गर्म हो जाए तब इसमें थोड़ा जीरा और कलर के लिए थोड़ी हल्दी डाल दे। फिर जो मटर हमने बॉईल करके रखे हैं वो इसमें डालेंगे। फिर ज़रूरत अनुसार पानी डाले और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले। अब स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। हमने जब मटर को बॉईल किया, उस टाइम पर भी नमक डाला था तो नमक हमें इस टाइम पर ज़रूरत अनुसार ही डालना है। रगड़ा जब बॉईल होना शुरू हो जाए, तब इसमें एक उबला हुआ आलू मैश करके डालें। आलू डालना कम्प्लीटली ऑप्शनल है। अगर आप आलू नहीं डालना चाहते तो स्किप कर सकते हैं। आलू डालने से ये रगड़ा थोड़ा गाढ़ा हो जाता है और खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया डालें और इसे हमें अराउंड तीन से चार मिनट तक बॉईल कर लेना है। तो अब ये रगड़ा बनकर रेडी है, गैस बंद कर देंगे। अब पेटिस बनाने के लिए छह मीडियम साइज़ के आलू को बॉईल करके फिर मैश कर लेना है।
आलू को एकदम ठंडा होने के बाद ही इस्तेमाल करना है। फिर इसमें थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया और एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालें। फिर स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अगर आपने आलू को बॉईल करते समय नमक डाला है तो आप नमक उस हिसाब से डालें। फिर कलर के लिए दो चुटकी जितनी हल्दी डालेंगे। फिर एक चौथाई चम्मच जितना Garam masala और एकदम थोड़ा सा आमचूर पाउडर डालेंगे। मसाले बहुत ही कम डालने हैं। फिर इसमें बाइंडिंग के लिए एक बड़ा बाउल भिगाया हुआ Poha डालेंगे। जो हम बटाटा Poha बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, वही Poha लेना है। Poha से इसमें बहुत ही अच्छा बाइंडिंग आ जाता है और ये पेटिस एकदम क्रिस्पी बनती है। फिर इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और ये मिक्स हो जाए, उसके बाद हाथ में थोड़ा सा तेल लगाकर इसमें से छोटी छोटी पेटिस बनाकर तैयार करनी है। अब इसे गरम तेल में फ्राई करना है। जब ये एक साइड से फ्राई हो जाए, तब हम इसे पलटा देंगे और दूसरी साइड भी इसी तरह से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। अभी जो मेजरमेंट लिया, उससे आप चार से पाँच लोगों को सर्व कर सको, उतना रगड़ा पेटिस बनकर तैयार होता है। अब सबसे पहले हम सर्विंग प्लेट में पेटिस रखेंगे, फिर इसके ऊपर गर्मा गर्म रगड़ा सर्व करें। गुड़ और इमली की मीठी चटनी डालेंगे, फिर धनिया हरी मिर्च की तीखी चटनी और लाल चटनी डालेंगे। चटनी की क्वांटिटी आप अपनी पसंद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। फिर इसके ऊपर बारीक कटे हुए टमाटर, बेसन की सेव और थोड़ा हम Chat masala या फिर जो सेव पूरी में मसाला हम स्प्रिंकल करते हैं वो डालेंगे। और आखिर में इसके ऊपर थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया डालकर रगड़ा पेटिस को सर्व करेंगे। तो आप भी इस तरह से ये टेस्टी रगड़ा पेटिस घर पर बनाकर जरूर ट्राई करें। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। इसी तरह की और रेसिपी सीखने के लिए चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें।